असलांग वालेकिम डिया स्टुडेंट्स वेलकम एक्सपी अकेडमी डाट कॉम जहां पर आप स्टेप फाइड स्टेप तुमाँ कम्पिटर कोर्सिस उर्दु जुबान में सीख रहे हैं Dear Students XP Academy आपको उफ्तलिफ कोर्स की complete DVD उर्दु जबार में प्रोवाइड कर रहा है जिसके थुरू आप गर में बैठ कर तुमाम कोर्स आप अपने कम्पिटर के सब्सक्रीन पर रहते हुए step by step सीख सकते हैं तो Dear Students XP Academy का ये question and answer का session है जिसमें आपके सवालात और उनके जवाबात दिये जाते हैं तो Dear Students आज का जो हमारा सवाल है वो यह है कि AutoCAD 2017 याद रखेगा AutoCAD 2017 की file को अगर password लगाना हो तो वो आप कैसे लगाते हैं Definitely Dear Students जब हम लोग अपने पास कोई काम कर रहे होते हैं हम कभी भी यह नहीं चाहते कि हमारे design के अदर कोई बंदा आकर गड़ बढ़ करें या उसके अदर कोई problem कोई पैदा करें तो हम लोग उसके करते हैं protect करते हैं अब उसके अदर हम password लगा देते हैं ठीक है अब AutoCAD 2017 में आपको password की option कहीं भी नहीं मिलेगी आप उसे जितना भी डूंड़ेंगे आपको वो कहीं भी नहीं दिखाई देगी ठीक है लेकिन यहां पर मैंने AutoCAD 2017 की help को open किया हुआ है और यहां पर बिलकल अगर आप इसको study करें तो आपको यह बता देखा कि password को क्यों नहीं यूज किया जा रहा है यहां पर ठीक है password जो available था वो तकरीबन 2016 और 2015 से पहले पहले था अब जितने भी latest software आ रहे हैं AutoCAD के उसमें password आके पास available नहीं है अब यूँ नहीं है इसकी कुछ अपनी टेक्निकी वजवात है लेकिन डिस्टर्स अब जब हमारे पास password नहीं है लेकिन हमने तो definitely अपनी file को save करना है तो वो हम अपनी file को कैसे save करेंगे किस तरह से इसको project करेंगे कोई दूसरा बंदा इसको आकर हमारी file को चुराना सकी है तो इसके हमें क्या करना होगा तो do students इसके लिए just a trick यूज की जाती है क्योंकि ये question था कि students का तो इसलिए answer मैं आप उसको देने जा रहा हूँ इसको trick यूज की जाती है do students हम क्या करते हैं इसको third party software अलाइदा से software के अंदर हम इसको save करेंगे मिसाल के तोर पे सबसे पहले मैं इस file को save कर देता हूँ यह जो मेरे पास file है मैंने इसको save कर देंदर 007 के नाव सिसे में save कर देता हूँ अब आपने करना क्या है आप इसके पर right click करेंगे इस file के पर और अपने पास आप डालेंगे विन आर जब आपके पास विन आर होगी तो आप इसको कर देंगे add to win r ठीक है अब जो आपने add to win r किया sorry right click करेंगे आप इसे कर देंगे add to archive ठीक है अब आपके पास यह विन आर के इंदर आ चुका है तो आपने यहां पर करना होगा set password याप ठट पर डिका पासवर्ट इसे करने जा रहे हैं अब आपने इसको पासवर्ट दे दिया 123456 को यह आप इसे पासवर्ट देखते हैं और अगर आप से शो करेंगे otherwise इस आपका शो बंद हो जाएगा ठीक है तो इसे शो कर देता हूं फिश्यक मुझे दिखाई दे आपने इसको किया है और आप इसे अभी म पासवर्ट बोलेगा तो आप इसको 123 का पासवर्ट दे दिएगा जो आपने पासवर्ट दिया होगा तो आपकी फाइल अगेन आपके पास ओपन हो जाएगी तो ठाड़ पार्टी की तरूप अपनी फाइल को ज्यादा बेतर तोर पर अपने पास सेव कर सकते हैं तो यह थ साइड ओपन करें www.xpacademy.com जहां पर तुमाम कॉपिटर कोर्स आपको रुदु जबान में step-by-step कराए जा रहे हैं जिन में शामिल है 3D Lumia, AutoCat, Rivet, 3D Max, Photoshop, Google SketchUp और इस तरह से HTML, Quantity Serving और पॉसर एसौट फिल्ट जो आपको step-by-step कराए जा रहे हैं और अगर डीसर्ट आप हमेशा विजिट क्या करें कि यहां पर आपको बहुत सरे ऐसे सवालात मिलेंगे जो आपके माइन के दर भी पैदा हो रहे होते हैं आप पूछना जा रहे होते हैं लेकिन आप पूछ नहीं बाते हैं अप पूछना पाने के लिए आप यहां पर क्लिक करेंगे यहां प अपना cell number और अपना जो आपका subject है उसको select करते हो आप दिर question type करेंगे question type करने के बाद आपके पस यहां पर capture होता है capture में जो भी आपके पस यहां पर numbering होगी plus के साथ जो plus के साथ answer बनता होगा वो आप यहां पर type कर देंगे like 3 यहां पर 3 बन रहा है ठीक है तो आप में submit कर देंगे जिसी आपका question हमारे तक पहुझे काम कोशिश करेंगे इसका जल्द जल्द और 24 के इंटे के इंतरे जवाब दिया जाए आपको अगर आप यह चाहते हैं कि इसका जो भी जवाब है वो आपके सेल पर आजए तो उसके लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना ना बुलिएगा like करना ना बुलिएगा और feeds back करना ना बुलिएगा तो please dear dear students हमारी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अपने अजीज़ों के साथ शेयर भी मस कीज़ेगा तो next lesson तक के लिए मुझे इजाज़त दें इंशालला अगले lesson में में किसी सवालात और जवाबाद के सेशन में किसी सवाल के साथ हाजर होंगा उस तक के लिए मुझे इजाज़त दें अला हाफिज असलाम अलेकम